हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में आज हम जानने वाले हैं baby boy symptoms during pregnancy. आज आप इस वीडियो में जानेंगे कि Baby boy होने के टाइम पर हमें कौन-कौन सी चीज़ें ज़्यादा पसंद आने लगती हैं, वो कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जो हमें बेहद ही अच्छी लगने लगती हैं, खास करके लड़का होने के टाइम पर। दोस्तों होता क्या है, जैसे महिला की प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तो उनकी बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। दोस्तों उन्हीं चेंजेस में से लोग ये मानते हैं कि अगर आप में ऐसे सिम्टम दिखते हैं जो मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगी तो वो लड़का होने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो वो कौन से लक्षण हैं दोस्तों, जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना, जिससे कि मेरी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। आइए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं baby boy symptoms during pregnancy. लेकिन दोस्तों एक बात का आप हमेशा ध्यान रखिएगा, सिर्फ अनुमान के तौर पर इस वीडियो को देखिएगा और सीरियसली बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। और इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी गलत कदम ना उठाएं, क्योंकि हमारा उद्देश्य बेटा बेटी में भेदभाव करना बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अब जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्रियों को खाने में चौक मिट्टी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, कच्चे चावल खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो ऐसे में चांस Baby boy होने के होते हैं। साथ ही अगर आपको मुल्तानी मिट्टी खाने का मन करता है प्रेगनेंसी के दौरान, तो भी ये Baby boy होने का लोग संकेत मानते हैं। माना जाता है कि अगर ऐसी क्रेविंग अगर आपको प्रेगनेंसी में ज़्यादा हो रही है, मुल्तानी मिट्टी खाने का मन करता है, चौक खाने का मन करता है, अजीब अजीब चीज़ें खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है, तो ऐसे में चांस सबसे ज़्यादा Baby boy होने के माने जाते हैं। आइए जान लेते हैं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी भोजन पसंद कर रही हैं, आप बहुत ज़्यादा तीखा मसालेदार आपको अच्छा लगता है, तो माना जाता है कि अगर आपको गर्भावस्था के दौरान क्रेविंग बहुत ज़्यादा चटपटे तीखा खाने की ज़्यादा इच्छा होती है तो ये भी लड़का होने का लक्षण माना जाता है। और अगर आपको मीठा खाने की ज़्यादा इच्छा होती है तो ऐसी स्थिति में लोग मानते हैं लड़की होने का संकेत होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको हमेशा एक बात का ध्यान रखना है, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको कितना भी मन करे तीखा चटपटा भोजन करने की, चटपटा खाने की, तो दोस्तों आप थोड़ा अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप चटपटा भोजन ज़्यादा खाएंगी, ज़्यादा मिर्च मसाले वाला भोजन आप अपनी डाइट में शामिल करेंगी, तो दोस्तों इससे आपके पेट में जलन हो सकती है, आपको एसिडिटी भी हो सकती है। इसलिए दोस्तों चाहे कितना भी मन करे आप कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि ये आपके बेबी के लिए बहुत ही हानिकारक साबित हो सकता है। आइए जान लेते हैं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप लेफ़्ट साइड सोना बहुत अच्छा फील करती हैं, जैसे आपको पता चला है कि आप माँ बनने वाली हैं, वैसे ही अगर आपको लेफ़्ट साइड सोने की आदत सी पड़ गई है, लेफ़्ट साइड ही नींद आती है, तो दोस्तों ये जो लक्षण है काफ़ी महिलाओं का अनुभव है जो इनके डिलीवरी हो चुकी है, खासकर कि Baby boy हुए हैं, तो उनका एक्सपीरियंस मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ ताकि आप थोड़ा सा गैस कर सकें। तो उनका ये कहना था, मतलब Baby boy होने के टाइम पर हमें लेफ़्ट साइड ज़्यादा अच्छा लगता था सोना और बेहद ही कंफर्टेबल फील होता था। तो दोस्तों हमेशा आप ज़्यादा से ज़्यादा लेफ़्ट साइड सोने की कोशिश करें, जिससे कि आपके बेबी को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मिलती रहे, ठीक है। तो आइए जान लेते हैं एक और सिम्टम के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर आपको नींद कम आती है, जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना, अगर आपको नींद बहुत कम आती है, आपकी नींद बार बार खुल जाती है, तो लोग मानते हैं ये लड़का होने का संकेत होता है। दोस्तों माना जाता है कि लड़का होने के टाइम पर हमें नींद बहुत कम आती है और बेटी होने के टाइम पर हमें बहुत ज़्यादा नींद आती है, पूरे दिन सोने का मन करता है। तो दोस्तों क्या होता है, जब हमारी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तो बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस होते हैं। तो किसी महिला को ज़्यादा नींद आती है तो किसी महिला को बिल्कुल भी नहीं आती है, कम नींद आती है। तो अगर आपको कम नींद आ रही है तो ये बॉय होने के चांस लोग मानते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही है, आप अच्छे से सो भी नहीं पा रही हैं, तो इसमें दोस्तों आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए, आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, जिससे कि आपके बेबी को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों ये थे कुछ लक्षण जो लोग काफ़ी हद तक सही मानते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। क्यों? क्योंकि ये लक्षण हंड्रेड परसेंट तक काम नहीं करते, सिर्फ अनुमान ही लगाया जा सकता है। तो अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो सिर्फ अनुमान लगा सकती हैं, थोड़ा सा गैस लगा कर सकती हैं, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट कभी श्योर नहीं होना है, क्योंकि इनका कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं होता है, ठीक है। अगर आप समझदार होंगे तो मेरी बात को आप ज़रूर समझने की कोशिश करेंगे। हमारा उद्देश्य आपको सही जानकारी देना है, आपको जागरूक करना है, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर कर लें। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।